फिरोजबाद के बरी के लगने के निवासी ओम वीर कल अपने घर से अपने स्टाफ के लोगों के साथ बाहर निकला था घुमने के लिए जिसके बाद आज कक्रो कोठी पर उसकी लाश पुरिस ने बरामत की है ओम फिर के पिता का कहना है कि लाश की जैसी खालत घायल अवस्था में मिली है उससे ये साफ पतर लगता है कि ये किसी तरह के का हादसा नहीं है बलकि किसी ने उसे मारने का शडियंतर रचा था जिसके वो शिकार दुआ है अभी पुलिस कारवाई के बाद पूरा माम रख्या है सामने आएगा फिरोजवाद से सौरास सेंग सकेच निउस जाएगा के लगता है ये बाद पुलिस की बाद आएगा सेम्टित घरोजवाध रचा रचा भाण रचा आएगा जानी कहा है? जात में जातों की तो जात करेंसरे लगए कर sampagζा किसके बाहने हो लड़कशना की बार दोर्ट कि कहा दली उहांु तक है तो यह क्या मामला आए बुरा एक जो है शामको नादो के घर से लिखला है दो लड़के लिवा कि लाए है इस स्टाप की और यहां पर इससे पहले काम करता था अभी गाड़ी पे कम करा दूटी कर रहा था और जानल कि तो पुछ लगता है कि आहले करता, आप नहीं कर रहा पतार को मतर कह यह यह अब चीगाता तो मुझे जाएंखा कहां इपले मा रहा है यह पहुत अल मुझे कहां मारा कहां मारा द्वाणी कौठी मे लिए लिए और उसका और इस वाकर्वकोरन कहा एक अधों के साने हैं अगुन के निसान यहां अधू है किसी आज जा दार्डार कि और ये सिर्फवे वह जैसी पीचे समारा हो आणि एककाइब है मामला तो सामने दिखाई दे रहा है इसकी अत्या हुई है और उसकी एक तौह की फोड़ दी है और दार दार अत्यास से उसके उपर प्रहार किया है प्रहार करने के बाद और उसको वहाँ कगर कोड़ी की पास उसको फैका है कुछ लोग तो क्या नामता हिंका उम्भी नामता करता था लेकिन कुछ दिनों से वो दूसरी गारी पे चला है जो की अस्ताल से लगी हुई गारी है आखिर कर पुलिस क्या होता रही है पुलिस अभी उसको मामले को संदिक्त बता रही है पोस्ट माटम होने के बाद ही पता चलेगा कैस का मटर